सिवान के नोतन में उस समय अपरा तफ्री का माहौल कायम हो गया जब सुबह के तीन बजे अचानक एक मकान धूधू कर जलने लगा और देखते ही देखते पूरा मकान जलकर राख हो गया घटन नोतन थाना इलाके के एकलाम गाउं की है जहां आज 13 जुलाई की सुबह तीन बजे अचानक अनिल यादो का फूस का मकान धूधू कर जलने लगा जिसमें सोई एक महिला ने जैसे तैसे भाग कर अपनी जान बचाई वहीं आग की लपेटे इतनी तेज थी कि जब तक लोग कुछ समझ पाते तब तक पूरा घर जलकर राख हो गया बता दे आपको किसी गाओ में एक सप्ता पहले भी एक मकान में अग्यात लोगों ने आग लगा दी थी जिसके एक सप्ता बिटने के बाद यहां आग लगी की दूसरी घटना सामने आई है जिसके बाद गाओ में दहसत का महौल कायम हो गया है हलाकि यह घटना कैसे घटी है यह पुलिशिया जास के बाद ही पता चल सकेगा दूसिया जास के लिटी है। लुए मसे उप से झालिक में कूझ जहींर टो, कि जहीं बाइवा है कि भुए कियो है लुए ऱलसा है